हलो दोस्तों आज बनाएंगे बहुत ही टेस्टी और इजी मिठाई की रेसिपी वीडियो को पूरा देखिएगा रेसिपी जरूर पसंद आएगी और मुझे सपोर्ट करने के लिए प्लीज मेरे वीडियो को लाइक कीजेगा चैनल को सब्सक्राइब कीजेगा चलिए बनाते हैं अब सबसे पहले एक मिक्सी का जार ले लेंगे इसमें डालेंगे आधा कप्चीनी साथ बादाम साथ आठ काजू इनको भी डाल लेते हैं तेन इलाइची डाल लेंगे इसी चीनी में पिस जाएगी अब सारी सामगरी को अच्छे से पीस लेंगे अब यह अच्छे से पिस गया है इसका फाइन पाउडर बन गया है यह देखिए एकदम बारीख हो गया है अब इसको डाल लेंगे एक मिक्सिंग बॉल में अब इसमें बाकी की सामगरी डाल लेते हैं आधा कप डालेंगे नारियल का बुरादा एक कप से थोड़ा सा कम डाल देंगे मिल्क पाउडर लगभग पाउना कप इससे बिल्कुल फोया जैसे टेस्ट आएगा अब दो चमत देसी घी डाल देंगे अब घी डालने के बाद हाथ से अच्छे से मिक्स कर लेना है अभी अच्छे से मिक्स हो गया है अब इसमें थोड़ा थोड़ा दूद डालके इसको गूत के तयार करेंगे जैसे आटा गूतते हैं बिल्कुल उसी तरह गूतेंगे टाइट थोड़ा सा गूतेंगे गीला नहोने पाए गरम दूद नहीं डालना है नर्मल दूद रहे दूद को थोड़ा थोड़ा डालेंगे फिर मिला लेंगे फिर थोड़ा सा डालेंगे फिर मिलाएंगे लगा है बहुत ज़्यादा दूद नहीं लगता है तिन चार चम्मच के आसपास पढ़ता है उतने में हो जाता है अब एक मोदक मोल्ड ले लेंगे इसको मैंने घीचे ग्रीज कर लिया है कि अब छोटा सब पोर्शन उठाएंगे कि अब इसमें ऐसे दबा देते हैं कि इस तरह से अब दोनों को आपस में अच्छे से दबा देते हैं कि जो साइड का है इसको हटा देना है कि इसको हटा के बराबर कर देंगे कि अब इसको खोल देंगे अब यह देखे कितना अच्छा मोदग बन के तयार हुए अब मोदग मोल्ड से बहुत अच्छे मोदग बन जाते हैं लेकिन अगर मोल्ड ना हो तो कैसे बनाएंगे एक मैं बना के दिखाती हूं अब इनको एक प्लेट पर रख लेंगे अब एक छोटा सा पॉर्शन उठाते हैं इसको हाँ से दबा करके गोल कर लेना है पहले इस तरह से अब थोड़ा सा लंबा कर देंगे नीचे का पॉर्शन लंबा करेंगे इस तरह से यह देखिए अब इसको हाँ से ऐसे पूस करके दबा देते हैं गनेजी के भोग के लिए यह मोदक आप जरूर बनाईएगा बहुत जल्दी बन जाते हैं पांच मिनिट लगेंगे आप भोग तयार हो जाएगा और गैस भी नहीं जलाने पड़ेगी बिना गयस जलाए कोई जंजट नहीं होगा आराम से बन जाएंगे एक बार मेरे तरीके से जरूर ट्राइ कीजिएगा और मुझे कमेंट करके बताइएगा कि मेरा बनाने का तरीका कैसे लगा अब यह देखिए इस तरह से बना लेना है और एक स्काइब करना ना भूलिएगा बिल आइकन ज़रूर दबाईएगा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक भी कर दीजिएगा यह दिखिए अगर मोल्ड ना हो तो आप इस तरह हाँ से भी बना सकते हैं और सारे बना के तैयार कर लेंगे यह गनेश जी के भोग के लिए बहुत ही टेश्टी मोदग बन के तैयार हैं इनको बनाना बहुत आसान है बहुत कम समय में बन जाते हैं आप उधर पूजा की तैयारी करिए इधर पांच मिनट में इनको बना के तैयार कर लिजिए एक बार ट्राई जरूर कीजिएगा कुए दो कि अजय को अजय को आप सकता है